Hello friends, welcome back to my channel. आइए जानते हैं कौन से शुभ कार्य मकर संक्रांति के दिन हमें करने चाहिए। मकर संक्रांति इस बार 15 जनवरी को मनाई जा रही है। यह सूर्य के उत्तरायण होने का महापर्व है। इस दिन वातावरण में सकारात्मक ऊर्जा बढ़ी जाती है और चारों तरफ का माहौल बहुत ही शुद्ध हो जाता है। शास्त्रों के अनुसार मकर संक्रांति के दिन स्नान करने के बाद दान पुण्य करके इस दिन को शुभारंभ करना चाहिए। इससे आपकी ग्रह दशा में सुधार होता है और हर प्रकार की नकारात्मकता दूर होती है। हम आपको बता रहे हैं कि मकर संक्रांति के दिन सुबह कौन से पांच कार्य करने चाहिए, इससे आपको कुंडली ग्रह दोष दूर होते हैं। मकर संक्रांति के शुभ अवसर पर ग्रह दोष को दूर करने के लिए किए जाने वाले उपाय बहुत ही असरदार माने जाते हैं। इस दिन स्नान करने के बाद खिचड़ी और तिल से बनी चीज़ों का दान करने का विशेष महत्व होता है। मकर संक्रांति के दिन सुबह के वक्त पांच शुभ कार्य करने से आपको शुभ फलों की प्राप्ति होती है और आपकी ग्रह दशा में सुधार होता है। आइए जानते हैं कौन से पांच शुभ काम मकर संक्रांति के दिन करने चाहिए। नंबर एक, मकर संक्रांति के दिन सुबह सबसे पहले मुख्य द्वार की ठीक से साफ सफाई करें और उसके बाद मुख्य द्वार के दोनों ओर हल्दी का जल छिड़कें और सूर्य देवता को नमन करें। ऐसा करने से आपके घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और घर की बुरी नज़र से रक्षा होती है। नंबर दो, मकर संक्रांति के दिन गंगा नदी में स्नान करने का विशेष महत्व होता है। अगर आप स्नान करने गंगा नदी में नहीं जा सकते हैं तो घर पर ही स्नान के जल में गंगा जल और काले तिल को मिलाकर स्नान करने से आपको गंगा स्नान के बराबर पुण्य की प्राप्ति होती है। इस दिन गंगा जल से स्नान करने के बाद घर के मंदिर में देवी देवताओं को नवीन वस्त्र पहनाएं। ऐसा करने से आपके घर में सभी देवी देवताओं की कृपा बनी रहती है और पूरे साल आपके घर में बरकत होती है। नंबर तीन, मकर संक्रांति के दिन नवग्रहों के नाम से नमक, रुई अथवा गर्म वस्त्र, तेल, चावल, तिल, गुड़, आलू कुछ पैसे दान के लिए निकाल कर रख ले और कुल देवी देवताओं की पूजा करके इससे ज़रूरतमंदों को अथवा किसी पंडित पुरोहित को दान कर दे। ऐसा करने से आपको अनंत फल की प्राप्ति होती है और आपके घर में कई गुना वृद्धि होती है। ज़रूरतमंदों की मदद करने पर भगवान भी आपके भंडार सदैव भरे रखते हैं। नंबर चार, मकर संक्रांति के दिन आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना चाहिए। मकर संक्रांति पर स्नान और दान करने के बाद आपको कहीं शांत एकांत स्थान पर बैठकर आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करना चाहिए। मकर संक्रांति की उपासना का पर्व और इस दिन सूर्य के उत्तरायण होने की खुशियां मनाई जाती है, इसलिए इस दिन आदित्य हृदय स्रोत का पाठ करने से आपकी कुंडली के कुंडली में सूर्य के शुभ प्रभाव प्राप्त होते हैं। नंबर पाँच, मकर संक्रांति को खिचड़ी पर्व के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन उड़द की दाल के दाल और कच्चा चावल में से खिचड़ी बनाकर देवी देवताओं को भोग लगाएं और स्वयं भी खिचड़ी और तिल से बनी चीज़ों का सेवन करें। मकर संक्रांति के दिन खिचड़ी का दान करने का भी विशेष महत्व माना जाता है। ऐसा करने से शनि के अशुभ प्रभाव कुंडली से दूर हो जाते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मकर संक्रांति की जानकारी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें, साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर भी कर दें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि जब भी कोई मैं वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुँचे। आप सभी को हमारी तरफ से मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका दिन शुभ हो। इसी के साथ विदा लेती हूँ। Thanks for watching.